दोस्तों, आपने एक चीज़ नोट किया होगा कि जब कभी OnePlus अपना नया smartphone लॉन्च करता है तो कुछ ही महीनों के बाद एक और वेरिएंट लॉन्च करता है जो कि T वेरिएंट होता है। तो अब हाल ही में OnePlus ने OnePlus 8 लॉन्च किया था, अब लॉन्च किया है OnePlus 8T। और मुझे एक स्पेशल टाइप का रिव्यूअर किट मिला हुआ है जिसकी मैं आपको अनबॉक्सिंग करके बताने वाला हूँ, इसलिए देखते रहिए। तो ये देखिए, इस प्रकार का स्पेशल बॉक्स पैक मुझे मिला हुआ है, इसे रिव्यूअर्स किट कहते हैं। और चलिए इसकी मैं आपको अनबॉक्सिंग करके बताता हूँ। तो ये लीजिए, आउटर कवर को मैंने निकाल दिया है। अब ध्यान से देखिए, ये जो बॉक्स है ये किस प्रकार से खुलता है, क्योंकि जो पैकिंग है काफ़ी इंटरेस्टिंग किस्म की है। ये देखिए, और यहाँ पर है ये बॉक्स जिसके अंदर है OnePlus 8T का रिव्यूअर्स गाइड। इसके अलावा ये जो भाग है यहाँ पर कुछ हैंडसेट के केसेस है। ये वाला काफ़ी बढ़िया लग रहा है, और भी कुछ केसेस हैं, इन्हें भी मैं बाहर निकाल देता हूँ। ये सैंडस्टोन बम्पर केस है और ये इस प्रकार का दिखता है। काफ़ी बढ़िया क्वालिटी है और आपको वो सैंडस्टोन फील इस पर मिलता है जब आप अपने उंगलियों को इसके ऊपर इस प्रकार से घुमाएंगे तो। लेकिन ये जो केस है ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है, quantum bumper case cyborg cyan. और ये देखिए, ये इस प्रकार का दिखता है। वाओ, बहुत ही इम्प्रेसिव किस्म का केस है। ऐसा लगता है जैसा कि आप जो हैंडसेट का इंटरनल्स है उसे देख पा रहे हैं। काफ़ी बढ़िया है और काफ़ी मजबूत किस्म का भी केस है। चलिए अब देखते हैं कि इसके अलावा बॉक्स में और क्या-क्या है। डेफिनेटली जो 8T smartphone होगा वो तो इसमें डेफिनेटली मिलने वाला है। तो ये देखिए, ये है वो 8T का बॉक्स पैकिंग। चलिए मैं आपको इसकी अनबॉक्सिंग करके बताता हूँ। तो ये देखिए, ये है OnePlus 8T और ये जो वेरिएंट मुझे मिला हुआ है ये है aqua marine green colour variant. ये लीजिए, बॉक्स को मैं खोल देता हूँ और जैसे टिपिकल OnePlus की पैकिंग होती है उसी प्रकार की पैकिंग दिया हुआ है। और ये देखिए, ये है aqua marine green colour variant, काफ़ी बढ़िया किस्म का लग रहा है। फिलहाल देखते हैं कि इसके अलावा बॉक्स में और क्या-क्या है। तो अगर आप ये हैंडसेट खरीदने का सोच रहे हैं तो आपको इसी प्रकार की बॉक्स पैकिंग मिलने वाली है। और यहाँ पर है invitation letter, quick start guide, ये है रेड केबल क्लब का कार्ड और यहाँ पर सार वैल्यूज़ मेंशन किया हुआ है। और ये है सेफ्टी इंफॉर्मेशन बुकलेट। इसके अलावा बॉक्स में एक सिलिकॉन केस दिया हुआ है, ये देखिए इस प्रकार का है और यहाँ पर लिखा हुआ है नेवर सेटल। और ये जो केस है इसकी क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है, हैंडसेट को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करेगा। अगर आप चाहें तो इसका उपयोग कर सकते हैं या फिर जो एडिशनल केसेस अवेलेबल हैं उसे खरीद सकते हैं। USB type C to USB type C data cable दिया हुआ है। और यहाँ पर ये देखिए लिखा हुआ है Warp Charge 65, मतलब कि ये 65 वॉट का फास्ट चार्जर के साथ में आता है। और अच्छी बात यह है कि ये जो चार्जर है काफ़ी कॉम्पैक्ट है।
ये देखिए, यहाँ पर USB type C port है, जो केबल है उसका आपको उपयोग करना पड़ेगा। 65 वॉट मतलब कि हैंडसेट को आप बहुत ही जल्दी फास्ट चार्ज कर पाएंगे, बहुत ही जल्दी, सुपर फास्ट। और एक और चीज़ बताना चाहता हूँ कि आपको बॉक्स में ये स्टिकर भी मिलने वाला है और ये जो इनविटेशन लेटर है इसके यहाँ पर सिम ट्रे इजेक्टर पिन दिया हुआ है। सबसे पहले तो ये जो सिम ट्रे है इसे मैं आपको इजेक्ट करके बताता हूँ। ये देखिए, यहाँ पर डुअल सिम स्लॉट दिया हुआ है, आप दो नैनो सिम का उपयोग कर सकते हैं। वैसे इस smartphone में dedicated micro SD card slot नहीं दिया हुआ है। तो ये देखिए, इस प्रकार का दिखता है ये OnePlus 8T। बहुत ही बढ़िया बिल्ड और फिनिशिंग है और कवी बॉडी है। जो स्क्रीन है इस पर 2.5D कर्व्ड ग्लास का उपयोग किया गया है और ख़ास करके जो कलर है काफ़ी बढ़िया किस्म का लग रहा है। चलिए मैं आपको सबसे पहले फटाफट इसका जो स्पेसिफिकेशंस है उसके बारे में बता देता हूँ। इस हैंडसेट का जो display है ये 6.55 इंचेस का है, फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन के साथ में आता है। इस पर 120 हर्ट्ज फ्लूइड AMOLED display का उपयोग किया गया है। कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास प्रोटेक्शन के साथ में आता है। display की क्वालिटी बहुत ही बढ़िया है और 120 हर्ट्ज आपको डेफिनेटली बहुत ही स्मूथ एक्सपीरियंस देने वाला है। ये हैंडसेट 5G सपोर्ट करता है, इसमें ब्लूटूथ 5.1 टेक्नोलॉजी का उपयोग किया गया है और LDAC aptX भी सपोर्ट करता है। इसमें बिल्ट इन NFC है, डुअल स्टीरियो स्पीकर्स के साथ में आता है, नॉइस कैंसलेशन सपोर्ट इसमें दिया हुआ है और ये डोल्बी एटमॉस भी सपोर्ट करता है। इसमें इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर दिया हुआ है, फेस अनलॉक का भी ऑप्शन है और हैप्टिक वाइब्रेशन के साथ में आता है, जो कि बहुत ही बढ़िया किस्म का है, अलग प्रकार का है। हैंडसेट का वजन है 188 ग्राम्स, थिकनेस है 8.4 mm और जो बैक पैनल है उस पर 3D Corning Gorilla Glass protection दिया हुआ है। दो कलर ऑप्शंस में अवेलेबल है, एक्वा मरीन ग्रीन और लूनार सिल्वर। ये ऑक्सीजन ओएस रन कर रहा है आउट ऑफ द बॉक्स, जो एंड्रॉइड 11 बेस्ड है। Eight G B L P double D R four X RAM के साथ में आता है। दूसरा ऑप्शन है ट्वेल्व जी बी का, या फिर आप one twenty eight G B U F S three point one storage के लिए जा सकते हैं। दूसरा ऑप्शन है two fifty six G B storage. इसमें Qualcomm Snapdragon 865 octa core processor का उपयोग किया गया है। कैमरा की अगर बात करें तो इसमें quad camera setup दिया हुआ है। जो प्राइमरी कैमरा है 48 मेगापिक्सल का, उसमें सोनी I M X five eight six sensor का उपयोग किया गया है। ओ I S और ई I S support करता है। 16 मेगापिक्सल का Sony I M X four eight one ultra wide angle camera भी दिया हुआ है और 5 मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा है और 2 मेगापिक्सल का मोनोक्रोम लेंस दिया हुआ है। इस हैंडसेट पर डुअल एलईडी फ्लैश है। ये 4K एट 60 FPS में वीडियोस शूट कर सकता है। इसमें cine aspect ratio video mode भी दिया हुआ है, जिससे आप सिनेमैटिक स्टाइल वीडियोस शूट कर पाएंगे। जो फ्रंट कैमरा है वो 16 मेगापिक्सल का है और इसमें Sony I M X four seven one sensor का उपयोग किया गया है। ये फिक्स्ड फोकस कैमरा है। फ्रंट कैमरे से आप ten eighty P videos at thirty F P S में शूट कर पाएंगे। तो Snapdragon 865 परफॉर्मेंस कैसा है उसके लिए मैं आपको free fire गेम जो है वो खेल के बताता हूँ। लेकिन जैसे ही मैंने गेम को शुरू किया, देख सकते हैं कि ये गेमिंग टूल यहाँ पर मुझे दिख रहा है और ख़ास किस्म का इंटरफेस है। इसे फ़िलहाल स्किप करता हूँ और जो गेम है उसे मैं आपको खेल के बताता हूँ, जिससे आपको आइडिया मिल जाएगा कि ये जो smartphone है ये कितना पावरफुल है। वैसे Snapdragon 865 बहुत ही पावरफुल चिपसेट है। तो ये देखिए, गेम मैंने शुरू कर दिया है और ये जो गेम है काफ़ी स्मूथली चल रहा है। तो परफॉर्मेंस बहुत ही स्मूथ है, मक्खन जैसा स्मूथ है।
कैमरा क्वालिटी की अगर बात करें तो OnePlus के जो smartphones होते हैं इनकी जो कैमरा क्वालिटी है एक अलग ही लेवल की होती है। कैमरा क्वालिटी एक्सीलेंट किस्म का है और ये कुछ सैम्पल्स है जो मैंने इसी smartphone के साथ में शूट किया हुआ है। खास करके अगर आप नाइट शॉट देखें, नाइटस्केप मोड दिया हुआ है जो कि बहुत ही बढ़िया आउटपुट आपको दे देता है और आप ये नॉर्मल मोड में भी शूट कर सकते हैं और वाइड एंगल मोड में भी शूट कर सकते हैं। वैसे इस smartphone का उपयोग करके आप प्रोफेशनल स्टाइल वीडियोस भी शूट कर पाएंगे। इस हैंडसेट में 4500 एम एच की बैटरी है जो कि आपको आसानी से एक से डेढ़ दिन का बैटरी लाइफ दे सकता है और 65 वॉट का चार्जर बॉक्स के अंदर दिया हुआ है। इसमें twin battery charging technology का उपयोग किया गया है और 39 मिनट्स में ये जो 4500 एम एच की बैटरी है ये फुल चार्ज हो जाता है। वैसे जो 65 वॉट का चार्जर जो है इसमें 12 इंडिविजुअल थर्मल मॉनिटरिंग सिस्टम दिया हुआ है जो कि चार्जिंग टेम्परेचर को एक सेफ लेवल पर रखते हैं। इसमें डार्क मोड है, ऑलवेज ऑन display का भी ऑप्शन दिया हुआ है और जो ऑक्सीजन ओएस है ये आपको बहुत ही स्मूथ एक्सपीरियंस देता है और खास करके 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट वाले display पर। अब इस smartphone का प्राइसिंग क्या है वो मैंने कमेंट के सेक्शन में दिया हुआ है। जो पहला कमेंट है वो मेरा है, उसे मैंने पिन किया हुआ है, वहाँ से आपको जो प्राइसिंग है वो पता चल जाएगा। तो ये smartphone आपको कैसा लगा कमेंट्स के माध्यम से मुझे ज़रूर बताइए। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और देखते रहिए।